सैंतीस सौ करोड़ रुपए की ऑनलाइन ठगी का मास्टरमाइंड फेसबुक को खत्म करने की तैयारी में था. खुलासा हुआ है कि ठगी का मास्टरमाइंड अनुभव जल्द फेसबुक की तर्ज पर सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म लॉन्च करने की तैयारी कर रहा था. वहीं मामले में यूपी STF ने आरोपी अनुभव मित्तल की पत्नी के कानपुर स्थित घर को सील कर दिया है. सोमवार सुबह यूपी STF कानपुर पहुंची और सैंतीस सौ करोड़ रुपए के ऑनलाइन घोटालों की जांच के दौरान टीम ने अनुभव की पत्नी आयुषी मित्तल के घर को सील कर दिया. STF इस मामले में कई लोगों से पूछताछ कर रही है. वहीं रविवार को अनुभव मित्तल की रिहाई के लिए दिल्ली में सैकड़ों लोगों ने प्रदर्शन भी किया था. महज छब्बीस साल की उम्र में अनुभव ने सैंतीस सौ करोड़ रुपए का घोटाला कर सभी को चौंका दिया. अनुभव मित्तल का अगला कदम फेसबुक को मात देना था. दरअसल यूट्यूब पर अनुभव की कंपनी ने सत्ताईस जनवरी को वीडियो डाला था. इस वीडियो में दावा किया गया है कि कंपनी जल्द ही फेसबुक की तर्ज पर भारत का सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म लॉन्च करेगी. इसके साथ ही कंपनी की कॉल सेंटर और ई कॉमर्स व्यवसाय में भी उतरने की योजना थी. ई कॉमर्स को अनुभव ने Social कॉमर्स का नाम दिया था. अनुभव का दावा था कि वह Social ट्रेड के निवेशकों को बड़ी कंपनियों के महंगे उत्पाद काफी कम कीमत पर उपलब्ध कराएगा. इसके लिए उसने अपने निवेशकों से कई नामी कंपनियों के साथ करार करने का भी दावा किया था. सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म और ई कॉमर्स के लिए अनुभव ने लगभग सभी तैयारियां पूरी भी कर ली थी. इसी महीने एक बड़े कार्यक्रम के जरिए उन्हें लॉन्च किया जाना था. अनुभव की माने तो उसका सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म फेसबुक से भी बड़ा और मजबूत होगा, क्योंकि फेसबुक के पास वास्तविक ऑडियंस नहीं है, जबकि उसके सोशल मीडिया की ऑडियंस वास्तविक होगी. अनुभव के तेज दिमाग का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि वह भावनात्मक रूप से अपने हर निर्णय को देश हित, देश की तरक्की से जोड़कर और निवेशकों के हितों से जोड़कर दिखलाता था. इसी के बल पर उसने कुछ ही समय में छह लाख से भी ज्यादा लोगों को अपने साथ जोड़ लिया था. देखते रहिए DB Live.